हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जीवन में सुख शांति और समृद्धि के लिए घर में कौन सी तस्वीर लगाए और कौन सी नहीं। ram darbar की तस्वीर। ram darbar की तस्वीर घर के ड्राइंग रूम में लगाने से घर के सदस्यों के बीच आपसी प्रेम बढ़ता है। श्री कृष्ण की गाय के साथ तस्वीर। श्री कृष्ण की गाय के साथ एक पैर पर टेक लगाए हुए बांसुरी बजाती हुई तस्वीर अपने ड्राइंग रूम या पूजा घर में लगाना चाहिए। यह सौभाग्य और धन प्राप्ति के मार्ग खोल देती है। दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर। समुद्र के किनारे दौड़ते हुए सात घोड़ों की तस्वीर लगाने से व्यापार में तरक्की होती है। इस तस्वीर को ऑफिस के पूर्व दिशा में लगानी चाहिए। तैरते हुए राजहंस की तस्वीर। तैरते हुए राजहंस की तस्वीर अतिथि कक्ष में लगाने से धन प्राप्ति के मार्ग खुल जाते हैं। यह तस्वीर पॉजिटिव एनर्जी लेकर आती है। महाभारत की तस्वीर। घर में महाभारत की तस्वीर लगाना और महाभारत का रखना अशुभ माना गया है। इससे परिवार के मन में मन मुटाव और लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं। ऐसी कहावत है कि घर में महाभारत रखने से घर में महाभारत हो जाती है। फूल के गुलदस्ते की तस्वीर। फूल के गुलदस्ते की तस्वीर या फिर ताजे सुगंधित फूल शयन कक्ष में लगाने से पति पत्नी के बीच प्यार बढ़ता है। बहते हुए झरने की तस्वीर। बहते हुए झरने की तस्वीर या कोई बहते हुए जल स्रोत की तस्वीर घर में लगाने से धन की हानि होती है। इससे मन अस्थिर रहता है। अपने परिवार की खुशहाल तस्वीर। घर के सारे सदस्यों की हंसती हुई तस्वीर घर में लगाने से गृह क्लेश मिट जाता है। इस तस्वीर को आप अपने ड्राइंग रूम में दक्षिण पश्चिम दिशा में लगाएं। natraj shiv की तस्वीर। natraj shiv की मूर्ति या तस्वीर विनाश का सूचक है। इस तस्वीर में वो तांडव नृत्य करते हैं जो कि उनका विध्वंस रूप है, इसलिए इसे घर में नहीं रखना चाहिए। माता सरस्वती की तस्वीर। माता सरस्वती की तस्वीर बच्चों के पढ़ने के कक्ष में लगाने से उनका पढ़ाई में मन ज़्यादा लगेगा। इससे उत्तर की दीवार में लगाना चाहिए। किसी भी युद्ध की तस्वीर। किसी भी युद्ध की तस्वीर घर में लगाने से घर के सदस्यों के बीच आपसी मनमुटाव बना रहता है। ऐसी तस्वीर घर में नहीं लगानी चाहिए। रोते हुए बच्चे की तस्वीर। रोते हुए बच्चों की तस्वीर घर में नहीं लगानी चाहिए। ऐसी तस्वीर लगाने से आप मानसिक रूप से परेशान हो सकते हैं, डिप्रेशन में आ सकते हैं। ऐसी कोई भी तस्वीर हमें घर में नहीं लगानी चाहिए जो शोकाकुल वातावरण घर में पैदा करती हो। radha krishna की तस्वीर। radha krishna का चित्र या तस्वीर शयन कक्ष में लगाने से पति पत्नी के बीच का तनाव मिट जाता है और उनके बीच में आपसी प्रेम बढ़ता है।
mata laxmi की खड़ी मुद्रा में तस्वीर। माता लक्ष्मी को चंचला कहा गया है। अगर उनकी खड़ी तस्वीर लगाएंगे तो वो एक जगह नहीं रहेगी, इसलिए ऐसी तस्वीर रखनी चाहिए जिसमें माता लक्ष्मी कमल के फूल पर बैठी हुई है। माता लक्ष्मी की ऐसी तस्वीर जिनमें वो खड़ी है उन्हें घर में नहीं लगानी चाहिए। जंगली जानवर की तस्वीर। किसी भी जंगली जानवर की तस्वीर जिसमें वो खूंखार लग रहे हो, वो अपने शिकार पर नज़र रखे हुए हो या शिकार कर रहे हो, ऐसी तस्वीर घर में नहीं लगानी चाहिए। ये तस्वीर घर में नकारात्मक ऊर्जा को लेकर आती है और आपके अंदर हिंसक भावना को जगा देती है। love birds की तस्वीर। love birds यानी पक्षियों के जोड़े की तस्वीर नव दंपतियों के कक्ष में लगानी चाहिए। taj mahal की तस्वीर। taj mahal एक कब्रगाह है और किसी की मृत्यु की निशानी को घर में रखना अशुभ माना जाता है, इसलिए इस तस्वीर को घर में नहीं लगाना चाहिए। डूबते हुए जहाज की तस्वीर। डूबते हुए जहाज की तस्वीर घर में लगाने से आपके विचारों में नकारात्मकता आती है और प्रगति रुक जाती है। ऐसी तस्वीर घर में बिल्कुल ना लगाए। तो दोस्तों, आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और हाँ फ्रेंड्स, हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you for watching my video.